ओम स्री गणेशिया नमा दोस्तों ओम गडपती सौमाधान यूटूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 18 अगस्त गुद्वार आज के विरसब रासी के देनिक रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और मिफसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू काने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफीशन की बेल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुँच सके तो चली दोस्तो बात कर लेते कैसा रहेगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज के दिन कोई भी गलत कदम उठाने से दूर रहें उससे बचें हाला कि आज आज आप जिस भी कारिये को करेंगे उसमें देर सवेर आपको सफरता अवस्य प्राप्थ होगी व्यापार में प्रतीस परदा का भी आपको सहमना करना पड़ेगा और साथ ही भाई बंदों और पडोसियों के साथ अच्छे संबन रहेंगे लेकिन ज्यादा मेल जोल आज कले का कारण बन सकता है इसका ध्यान रखें आज सारवजनिक मान सम्मान प्राप्थ होगा परीजोनों का सियोग मिलेगा और दोस्तों के साथ आप समय बिता कर काफी आज खुस रहेंगे आप अपना जिद्धी विवार छोड़कर समाधान पूर्ण विवार रखने की भी आपको जरूरत है नहीं तो लाब होते होते हाथ से निकल सकता है अपनी नोकरी और व्यापार में कुछ नविनता लाने की कोशिस करें साथ ही कुछ नए कामों में हाथ आजमाएंगे तो लाब की स्थितियां उत्पन होंगी जीवन साथी के साथ समय अच्छा गुजरेगा और जीवन साथी के स्वास्त का ध्यान रखें दूस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगिटो रहने वाला है आज खर्चों की अधिक्ता रह सकती है जिसकी वजह से आपका बजट कुछ गरबड़ा जाएगा कोई दुखत समचार मिलने से आपका आत्मुषास कमजोर हो जाएगा और आपकी कारे चमता पर भी इसका प्रभाव पढ़ सकता है घर में नकारात्मक महावल उत्पन होगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका विफसाइक कैसा रहने वाला है वर्तमान समय में विफसाइक गती वीदियो को विस्तार करने के लिए कुछ नई योजना बनानी पढ़ेंगी इस समय बहुत ही उजित गिरह इस्तिती बनी हुए इसलिए इन योजनाओं को आप तुरंती किरियानमित कर सकते हैं इससे आपको व्यापार में अधिक मजबूती मिलेगी और नोकरी पेसा जातकों के लिए दिन सामाने रहेगा आप अपने प्रियास जारी रखें सफलता आपको वस्य ही मिलेगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं घर परिवार की घर के बुजुर्गों का आसिरवाद वे इसने परिवार में सुखद वातावन बना कर रखेगा सभी सद्रस्यों का आपसी तालमिल बना रहेगा बच्चे भी आग्याकारी और अनुसासित रहेंगे भाई बेनों से संबंद मजबूत होंगे मादा पिता का स्वास्त उत्तम रहेगा घर परिवार में कोई मांगली कारी करम की योजना बन सकती है किसी मेहमान का आगमन भी हो सकता है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी जीवन साथी से संबंद मजबूत होंगे मदूर होंगे मन मुटा समात होगा और रिष्टों में अधिक मदूरता आ जाएगी दामपत्ते जीवन में खुशियों का महल रहेगा उन रिष्टों की बात करें जो अलग से हैं तो उनमें आज सकारात्मक बदला होंगे दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है आज स्वास्ते संबंदी समस्याइं उत्पन हो सकती हैं ये समस्याइं मोसम जनित भी हो सकती हैं सिखासी कफ गले मिदर्द और अपने स्वास्त का अधिक ध्यान रखें नियमित योग करी व्यायाम करें प्रणायम करें और स्वस्त्रहीं दोस्तों आज आप यह उपाए वश्य करें पांच पिरकार के फल और चार पिरकार की मिठाई भगवान स्री गनिश को और पित करें और विदी विदान से पूजा पाठ करें और 108 बार इस मंत्र का जाब करें ओम स्री गनिश है नमा ओम स्री गनिश है नमा इससे आपकी सभी मनोकामनाय सिग्रपूर होंगी आपको भगवान स्री गनिश का सिवरात प्राप्तों कमेंट में जैस रिगनेश होशल की धन्यवा तो आपका दिन्सू बोर मंगल में हो